हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। हम जानते हैं कि हमारे देश में और पूरे विश्व में लगभग गरीबी और भूख से संबंधित विषय बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ज़्यादा चर्चा में बने रहते हैं, खासतौर से विकासशील देश और अल्प विकसित देशों के अंतर्गत। इसके अलावा पोषण संबंधी जो मुद्दे हैं महिलाओं में, किशोरों में, इस तरह की समस्याएँ हमें देखने को मिलती हैं। इस समस्या से निपटने के लिए भारत ने कुछ कदम उठाए जाने के लिए प्रयास किए हैं। एक कदम के रूप में भारत ने मिलेट को खाद्य पदार्थों के रूप में या फिर लोगों के प्रमुख भोजन के रूप में शामिल करने की बात कही है। इससे जुड़ा हुआ एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वर्ष घोषित किए जाने की भी बात कही गई है। आज के सेशन में हम देखेंगे पूरी बात को। तो जो टॉपिक है वह है अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष 2023 और भारत में मोटे अनाज की स्थिति। यह टॉपिक अपने आप में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, खासतौर से कृषि वाले सेक्शन के लिए और मिलेट को लेकर के चूंकि सरकार इस वक्त बहुत ज्यादा एक्टिव है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पूरी कम्युनिटी को जोड़ करके चलने का प्रयास कर रही है, ऐसे में मिलेट से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल निश्चित तौर पर परीक्षा में पूछा जा सकता है। एग्रीकल्चर वाला सेक्टर वैसे भी जो पूरा प्रशासन है, जो पूरा सिस्टम है, उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है कि कैसे हम एग्रीकल्चर में डेवलपमेंट करें और कैसे किसानों की आय बेहतर करें, कैसे पोषण का स्तर बेहतर करें और कैसे लोगों को इससे जोड़ें। तो न्यूज आई है, why India push for millets is yet to gain widespread traction. Indian Express की ये खबर है। हम किस किस बिंदुओं पर बात करेंगे, चर्चा क्यों की जा रही है देख लेंगे। मिलेट ईयर की बात है, इसको भी समझेंगे क्या है। मिलेट फसल, कौन कौन सी फसलें इसके अंतर्गत आती हैं, जो मिलेट शब्द है इसे किस तरह से हमें समझना चाहिए, पोषण इससे किस तरह मिलता है, कितना पोषक दे सकता है ये, PDS के तहत इसकी क्या स्थिति है, यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो सरकार चलाती है लोगों को कम कीमत में अनाज उपलब्ध कराने के लिए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस का क्या है, प्रमुख राज्य और खपत किस तरह से इसकी की जा रही है, कौन-कौन से राज्य हैं जहां पर प्रमुख रूप से इसका उपभोग किया जा रहा है, क्या निष्कर्ष हो सकता है, और एक प्रश्न जो कि मेंस के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है। यह विषय जीएस पेपर दो के अंतर्गत जुड़ सकता है सीधे तौर पर। सरकारी नीतियां और गरीबी तथा भूख से संबंधित विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध खंड भी जुड़ जाएगा। इसके अलावा अगर आप इसको जीएस पेपर थ्री से जोड़ना चाहें कि सतत विकास और उससे संबंधित जो मुद्दे हैं उससे भी जोड़ करके देखा जा सकता है, लेकिन वहां पर फिर इकोनॉमिक एंगल थोड़ा सा ज्यादा जुड़ जाएगा, पॉलिसीज से ये चीज हट जाएगी। ठीक, चर्चा क्यों की जा रही है? क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष अगले साल यानी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में मनाया जाएगा तो उसके लिए इस साल ही अभी से कई सारे आयोजनों की शुरुआत कर दी गई है और एक तरह से प्री लॉन्च समारोह शुरू किया गया था। किसने शुरू किया? कृषि और विदेश मंत्रालय की तरफ से शुरू किया गया। और यहाँ पर उन्होंने, जो डॉक्टर एस जयशंकर हैं विदेश मंत्री, उन्होंने कहा कि कोविड संघर्ष और जलवायु एक प्रमुख मुद्दा है, खास तौर से खाद्य सुरक्षा से जुड़ी हुई चुनौतियों से निपटने के लिए, क्योंकि कोविड नाइन्टीन के दौरान हमें आर्थिक रूप से समस्याएं देखने को मिली, उससे संघर्ष और जलवायु परिवर्तन जो की जो चुनौतियां हैं उससे खाद्य उत्पादन और खाद्य संकट की स्थितियां बन सकती हैं, पोषण की स्थितियां खराब हो सकती हैं। तो वैश्विक अर्थव्यवस्था को जोखिम से मुक्त कराने के लिए फिर मिलेट की खेती को प्रोत्साहित किए जाने की बात कही गई है और खेती के अलावा उसका उपभोग बढ़ाए जाने की बात कही गई है और इसको लोकप्रिय बनाए जाने की बात भी कही गई है कि लोग खाने के रूप में इनका उपयोग करें। तो सबसे पहले शुरू करें कि मिलेट फसल है क्या, मिलेट शब्द का प्रयोग किस किस तरह से किया जा सकता है। तो मिलेट शब्द सुन के अक्सर हमें ऐसा लगता है कि शायद बाजरा की बात की जा रही हो, शायद ज्वार की बात की जा रही हो, लेकिन केवल ये दो शब्द ही नहीं है जो इससे संबंधित है। इसमें कई सारे शब्द ऐसे दिए हैं जिनके बारे में कुछ के बारे में हो सकता है आप जानते हो, कुछ के बारे में पहली बार सीख रहे हो। तो इस शब्द का प्रयोग कैसे कैसे किया जाता है? पहला ज्वार यानी sorghum बोलते हैं, बाजरा, pearl millet, कंगनी इतालवी बाजरा यानी फॉक्सटेल मिलेट, kutki बोलते हैं, little millet, इसके अलावा रागी या मंडुआ, kodo millet या finger millet, इसी तरह China या आम बाजरा इसको बोलते हैं प्रोसो मिलेट, सावा, सानवा या झंगोरा, बार्नयार्ड मिलेट और फिर कोरले यानी कि ब्राउन टॉप मिलेट। इसमें तो कुछ ऐसे होते हैं जो थोड़े से महीन होते हैं बाकियों की तुलना में, उनमें पोषक तत्व कहीं ज्यादा मिलते हैं, ऐसा बताया गया है। तो अब मिलेट फसल के बारे में थोड़ी चर्चा कर लें कि कब से इसकी शुरुआत हुई। तो इसकी शुरुआत हमें काफी समय पहले से दिखाई देती है और सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत भी जो हमें साक्ष्य प्राप्त हुए हैं उसमें भी मिलेट की खेती से जुड़े हुए साक्ष्य हमें मिले हैं। लगभग तीन हजार ईसा पूर्व की ये बात है। तो कई किस्मों की खेती इसमें से जिनकी हमने चर्चा की, उनकी शुरुआत सबसे पहले भारत में ही की गई थी, ऐसा भी पता चलता है। इसके अलावा पश्चिम Africa, चीन और जापान में कई अन्य तरह की स्वदेशी जो किस्में हैं उनका विकास किया गया था। यानी कुछ ऐसी किस्में थी जो भारत में ही शुरुआत से उपजाई गई, कुछ ऐसी थी जो इन देशों में उपजाई गई। अब इसके अलावा एक सौ तीस से अधिक देशों में मिलेट की खेती इस समय की जा रही है और Asia और Africa को अगर मिला लें तो लगभग पचास करोड़ से अधिक लोगों का ये पारंपरिक भोजन अभी के लिए बना हुआ है। तो कई सारी बातें हैं इसके बारे में जो हमें जाननी चाहिए, जैसे कि चावल और गेहूं की तुलना में जो मिलेट की फसल है वो काफी कम पानी की आवश्यकता उसे होती है और इसके लिए वर्षा आधारित क्षेत्रों में प्रमुख रूप से इसको उपजा लिया जाता है। विश्व स्तर पर देखें तो ज्वार।
मिलेट की सबसे बड़ी फसल है और इसका सबसे बड़ा जो उत्पादक है कौन है? यूएसए, चीन, Australia, भारत, Argentina, Nigeria और सूडान। इस बात को ध्यान से समझिएगा क्योंकि इससे जुड़ा हुआ कोई भी प्रश्न प्रीलिम्स में भी बनाया जा सकता है कि निम्नलिखित देशों से आपको मिलान करने के लिए दिया जा सकता है कि कौन सा देश प्रमुख उत्पादक में शामिल नहीं है, इनके अलावा कोई और नाम भी आ सकता है। इसी तरह बाजरा एक दूसरी प्रमुख फसल है जो कि भारत और कुछ प्रमुख अफ्रीकी देशों में उपजाई जाती है। इसके अलावा भारत में अगर बाजरा को देखें तो ये खरीफ की फसल है, प्रमुख रूप से खरीफ के सीजन में उपजाई जाती है। अब 2018-19 के दौरान कृषि मंत्रालय ने बताया था कि देश का जो कुल यानी सकल फसल क्षेत्र है उसका लगभग सात फीसद हिस्सा है जहां पर बाजरा, ज्वार और रागी का उत्पादन किया जाता है। यानी बाजरा का तीन दशमलव छह सात, ज्वार का दो दशमलव एक तीन और बाकी रागी और कुछ अन्य भी हो सकते हैं। तो लगभग ये अनुमान बताया गया है। अब इससे कित, कितना पोषण मिलता है, किस तरह से हमें लाभ होता है, न्यूट्रिशन कैसे मिलते हैं, तो मिलेट को पोषण का पावर हाउस कहा गया है। ठीक, तो ये एक बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी उपाधि है, यानी इसको हमें भोजन में शामिल करना चाहिए। कृषि मंत्रालय बताता है 10 अप्रैल 2018 को कृषि मंत्रालय ने इसे पोषक अनाज घोषित किया था कि ये पोषक अनाज में आएगा, उत्पादन, उपभोग और वितरण के स्तर पर अगर देखा जाए, यानी अगर आप इसका वितरण करते हैं फिर भी इसको पोषक अनाज के रूप में हमें देखना चाहिए। अब एक रिपोर्ट बताती है आईसीएआर और भारतीय अनुसंधान संस्थान की तरफ से, उन्होंने कुछ सर्वे किए थे जिसमें पता चला कि मिलेट में लगभग सात से बारह फीसद प्रोटीन है, दो से पाँच फीसद के आसपास फैट है, पैंसठ से पचहत्तर फीसद कार्बोहाइड्रेट्स हैं और पंद्रह से बीस फीसद जो है आहार फाइबर है, खाने वाला जो फाइबर ह्यूमन बॉडी को चाहिए होता है, तो ये इसके अंतर्गत मौजूद है। इसके अलावा मिलेट वर्ष की घोषणा क्यों की गई, कैसे की गई, इसको भी समझ लें। तो तीन मार्च 2021 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 2023 को अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में अपनाए जाने की बात कही थी। इससे जुड़ा हुआ एक जो प्रस्ताव है वो भारत द्वारा पेश किया गया था और बहत्तर देशों ने फिर से समर्थन दिया। यानी एक तरह से कह सकते हैं कि जैसे अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की शुरुआत भारत की तरफ से दिखाई देती है, भारत की एक पहल थी, इसी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के रूप में भी भारत का ये प्रस्ताव था जिसको बहत्तर देशों ने समर्थन दिया है और अगले साल इसको मनाया जाएगा। क्यों ऐसा किया भारत ने, क्या उद्देश्य थे? पहला, मिलेट के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाना, क्योंकि आज के समय बहुत ही कम लोग हैं या फिर जितना अनुमान होना चाहिए उससे कम इसकी खपत है, कई सारे आंकड़े बताते हैं। इसके अलावा इसके उत्पादन और गुणवत्ता में सुधार करना, इसमें कैसे इस क्षेत्र में निवेश आए, इससे जुड़े हुए कई सारे सम्मेलन और क्षेत्रीय गतिविधियां, आयोजित कराना और इससे जुड़े हुए टिकट, सिक्के जारी करना ताकि लोग और ज़्यादा जागरूक हों और कई तरह के कार्यक्रमों को शुरू करना। कुल मिलाकर कहें तो Millets को कैसे हम लोगों की थाली तक पहुंचाएं, ये इसका प्रमुख लक्ष्य है। जब तक लोगों को इसके फायदों के बारे में पता नहीं होगा तो लोग इसका उपयोग करने की ओर या इसको खाद्यान्न के रूप में अपनाने की ओर आगे नहीं बढ़ेंगे। अब PDS के तहत स्थिति की बात करें, यानी पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 का जो है NFSA National Food Security Act, उसके अंतर्गत जो भी पात्र परिवार हैं उनको प्रति किलो के हिसाब से देखें तो चावल तीन रुपए में, गेहूं दो रुपए में और मोटा अनाज एक रुपए में मिलता है। याद रखिएगा यहाँ पर मिलेट शब्द का उल्लेख नहीं है, मोटे अनाज के रूप में लिखा गया है। अब इसकी धारा दो पांच के मुताबिक जो मोटा अनाज है उसको खाद्यान्न के रूप में परिभाषित किया गया है, इसकी परिभाषा में शामिल है, यानी खाद्यान्न में ये भी आता है, ना कि इसको अलग से फिर बताया गया है। तो इसको PDS में शामिल करने की जो सिफारिश है उसके लिए एक समिति का गठन किया था सरकार ने। समिति ने कहा था कि इसको शामिल कर लेना चाहिए और इसकी सिफारिश को स्वीकार कर लिया गया है। और खरीफ की मार्केटिंग सीजन 2022-23 के दौरान लगभग 13.7 लाख मीट्रिक टन मोटे अनाज की खरीद का लक्ष्य रखा गया है, जो कि पिछले सीजन के हिसाब से लगभग दो गुने से भी ज्यादा है। ठीक, तो इस बार इसको ज्यादा से ज्यादा शामिल किया जाएगा। MSP में देखें कैसे शामिल है, तो सरकार केवल इस समय ज्वार, बाजरा और रागी के लिए ही MSP की घोषणा कर रही है। ठीक, बहुत सारे ऐसे हैं जो छूट जा रहे हैं, लेकिन जैसे जैसे उनका भी एक तरीके से समाज में वैल्यूएशन बढ़ेगा, लोगों के द्वारा एक्सेप्टेंस और डिमांड बढ़ेगी, वैसे वैसे वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं। अब खरीफ मार्केटिंग सीजन 2022-23 के लिए सरकार ने जो MSP तय किए हैं कुछ के बारे में हम जान लें। जैसे कि ज्वार हाइब्रिड MSP है इसका दो हजार नौ सौ सत्तर रुपए प्रति क्विंटल, ज्वार मालदंडी दो हजार नौ सौ नब्बे रुपए प्रति क्विंटल, बाजरा की है दो हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल और रागी का रखा गया है तीन हजार पांच सौ अठहत्तर रुपए प्रति क्विंटल। कई बार यहां से भी सवाल पूछा जा सकता है। ठीक, तो कौन-कौन से राज्य हैं और कितनी इसकी खपत हो रही है, ज्वार और बाजरा दो के प्रमुख डेटा हमारे पास मौजूद हैं। तो महाराष्ट्र, कर्नाटक, राजस्थान, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना और मध्य प्रदेश ज्वार से संबंधित प्रमुख राज्य हैं। 2020-21 में देखें तो यहाँ पर ज्वार का जो रकबा था यानी उपजाने का 4.24 मिलियन हेक्टेयर था। उत्पादन कितना हुआ, 4.78 मिलियन टन। तो यहाँ महाराष्ट्र में 2020-21 में ज्वार का सबसे बड़ा क्षेत्र देखा गया। इस तरह बाजरा का आंकड़ा देखें तो राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक प्रमुख राज्य हैं। और राजस्थान ने 2020-21 में देश में सबसे अधिक बाजरा का उत्पादन किया था।
खपत कैसे हो रही है? तो खपत इस समय बहुत कम है, यानी जितनी होनी चाहिए थी उतनी नहीं है। हालाँकि हमारे पास बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रूप से डेटा उपलब्ध नहीं है, डेटा बहुत ज़्यादा अपडेटेड नहीं है। हमारे पास एनएसएसओ का जो नवीनतम डेटा है वो भी लगभग एक दशक पुराना है एनएसएसओ सर्वे का। तो घरेलू रूप से कितना उपभोग किया जा रहा है इसका आंकड़ा अगर हम देखें तो ग्रामीण और शहरी परिवारों में से दस फ़ीसद से ही कम जो Millets की खपत हो रही है उसकी सूचना मिली है कि दस फ़ीसद से भी कम परिवार इसका उपभोग कर रहे हैं। शहरी क्षेत्रों में अनाज की मासिक प्रति व्यक्ति खपत नौ दशमलव तीन दो दो किलोग्राम है, जो कि ग्रामीण क्षेत्रों की तुलना में कम है। यानी ये देखा गया है कि ग्रामीण क्षेत्रों में इसका ज़्यादा उपभोग होता है। वैसे भी अगर आप ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर के पता करेंगे तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका उपभोग करते हुए आपको मिलेंगे। और शहरों में क्या है कि गेहूँ, चावल इन चीज़ों की ज़्यादा डिमांड रहती है। इसके अलावा कौन-कौन से प्रमुख राज्य हैं जिस तरह से वहाँ उत्पादन होता है? गुजरात जहाँ ज्वार और बाजरा, कर्नाटक ज्वार और रागी, महाराष्ट्र ज्वार और बाजरा, राजस्थान में बाजरा और उत्तराखंड में रागी प्रमुख रूप से शामिल हैं। तो हमने बहुत सारी बातों को समझा। अब एक निष्कर्ष को समझ लें इस टॉपिक से जुड़ा हुआ। तो पहला तो यह है कि Asia और Africa में जो कम आय वाले देश हैं, ठीक, और विकासशील देशों देश हैं, वहाँ पर ही इसकी उपज हमें ज़्यादा देखने को मिलती है। दुनिया भर में लगभग 60 करोड़ लोगों की जो खपत या खाद्य बास्केट है उसमें इसका उपभोग किया जाता है। जो बास्केट बनी है उसमें कम ही लोग हैं जो इसका उपभोग करते हैं। तो इसका डेटा भी हमारे पास है, लगभग 60 करोड़ कह सकते हैं। तो 2023 को अंतर्राष्ट्रीय Millets वर्ष घोषित करना या घोषित करवाने का प्रयास करना और अगले वर्ष इसका एक आयोजन किया जाना अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और भारत इस तरह की एक प्रक्रिया को शुरू करने में वैश्विक नेता के रूप में सामने आता है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी भारत की छवि को मजबूत करता है, एक जिम्मेदार देश बनाता है। दूसरा, राजनीतिक स्तर पर भी भारत की छवि बेहतर होती है देशों के स्तर पर, या फिर अगर भारत की आंतरिक राजनीति में भी जोड़ेंगे तो भी इससे एक सकारात्मक माहौल ही बनेगा। तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन इसका एक और उदाहरण है जहाँ भारत ने इस तरह की एक पहल की थी। वहीं अब दूसरी पहल हमें अंतर्राष्ट्रीय Millets वर्ष के रूप में देखने को मिल रही है, जिससे इसके उत्पादन में और इसके उपभोग में निश्चित रूप से जागरूकता बढ़ेगी और लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। चलिए अब देखें सवाल आज का। अंतर्राष्ट्रीय Millets वर्ष मनाने के उद्देश्यों को स्पष्ट करते हुए इसके लाभों पर चर्चा कीजिए। तो 250 शब्दों में आपको इस उत्तर को फ्रेम करने का अभ्यास करना है। हमें जरूर लिखिएगा यह सेशन आपको कैसा लगा। उम्मीद है आज के सेशन में भी आपने कुछ सीखा होगा। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य महत्वपूर्ण विषयों और सवालों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिए। शुक्रिया।